नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Satna nursery में। आज इस वीडियो में हम पेड़ पौधों से अलावा हटकर बात करेंगे कोरोना वायरस के बारे में। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, सामने मेरे दादाजी लेटे हैं जिनकी उम्र लगभग अठहत्तर वर्ष है। तो दोस्तों, अठहत्तर वर्ष की उम्र में मेरा दादाजी कोरोना को मात दे रहे हैं और अच्छी खासी इनकी तबीयत में बेहद सुधार है। इनकी तबीयत ख़राब हुई थी सत्रह सत्रह अप्रैल के आसपास से इनकी तबीयत ख़राब हुई थी और अट्ठाईस अप्रैल को इन्हें इमरजेंसी में रीवा मेडिकल कॉलेज में भर्ती किया गया। उसके बाद से पाँच दिन वहाँ इनका इलाज चला और पाँच दिन बाद इन्हें पाँच या छः दिन बाद इन्हें डिस्चार्ज करके घर भेज दिया गया। तो दादाजी अपना एक्सपीरियंस बताएंगे आपको कि कोरोना से आप कैसे लड़ सकते हो। तो बाबा,
हाँ, कोरोना से हमें आराम है बिल्कुल।
कोरोना से आराम है। उस दिन जब तुमको अस्पताल ले गए थे तो कैसा लग रहा था,
उस दिन खराब रही तबीयत ज़्यादा,
क्या प्रॉब्लम हो रही थी?
बस हम सांस फूल रही थी ज़्यादा।
अच्छा,
हाँ, सांस लेने में तकलीफ रही।
सांस लेने में तकलीफ थी जम के।
हाँ,
अच्छा, रीवा मेडिकल कॉलेज में जो डॉक्टरों ने आपका इलाज किया है तो कैसा इलाज किया है?
बढ़िया इलाज किए।
उन डॉक्टर का नाम कुछ बता सकते हैं आप?
डॉक्टर का नाम याद नहीं है।
अच्छा, वो कैसे डॉक्टर थे?
डॉक्टर बढ़िया रहा, अच्छा डॉक्टर रहा। तो मद्रासी याद है।
तो वो आपको छू कर इलाज करते थे कि दूर से ऐसे दवाइयाँ फेंक कर दे के जाते थे?
छू के।
छू के, मतलब डॉक्टर ने आपको अच्छा खासा सपोर्ट प्रदान किया।
हाँ, और अच्छे से देखा रहा, बढ़िया।
तो अभी अस्पताल से आने के बाद यहाँ घर में आप कैसा महसूस कर रहे हैं?
घर में बढ़िया अच्छा लग रहा है।
अच्छा लग रहा है। खाना पीना?
खाना पीना खा रहे हैं।
कोरोना के लक्षण आप बता पाएंगे कैसे, किस तरह का कोरोना का लक्षण होता है? क्या मतलब पता कैसे चलता है कि मुझे लगभग कोरोना हो गया है?
हाँ, नहीं समझ में नहीं है। हाँ।
हम्म जैसे कोरोना के जो टीवी में बताया जाता है, जो गाइडलाइंस है उसमें बताया जाता है सर्दी, खांसी, बुखार, स्वाद ना आना, महक ना आना, ये सब आपके साथ हुआ?
हाँ,
अच्छा, आपको स्वाद नहीं आता था खाने में?
बात नहीं आती रहा, आँख नहीं आती रही।
अच्छा,
कोई चीज सुगंध नहीं रहा पाए वहाँ।
तो अभी इस समय आप कैसा फील कर रहे हो?
अभी समय बढ़िया अच्छा लग रहा है।
पेपर वगैरह आप पढ़ लेते हो अपने से?
हाँ,
हम्म तो कोरोना को हराने के लिए मतलब क्या करना चाहिए?
कोरोना भगाने के लिए।
अभी दवाइयाँ चल रही हैं आपकी?
हाँ, दवाई चल रही, अच्छे से दवाई करो, बढ़िया आराम से रहो।
हाँ, तो मतलब आप ये कहना चाहते हैं अगर आपको कोरोना हो गया है तो चिंता ना करें,
हाँ। हाँ।
घबराए नहीं,
हाँ, और सब ठीक हो जाएगा अपने आप।
सब ठीक हो जाएगा, है ना? डॉक्टर की सलाह में रहें, डॉक्टर के ऊपर विश्वास करें।
हाँ डॉक्टर। बस।
अभी इस समय डॉक्टर ही भगवान बने हुए हैं, है ना?
हाँ, इसमें डॉक्टर है भगवान है।
हम्म जैसे आसपास कोरोना की वजह से तीन लोगों की डेथ हो गई थी, तो उस समय आप कैसे महसूस कर रहे थे?
हाँ।
आपको घबराहट तो नहीं हुई उस समय?
हाँ।
अच्छा, तो मतलब आप एकदम ठीक हो।
हाँ, सब बढ़िया।
आवाज़ में थोड़ा बदलाव है आपके।
हाँ, थोड़ी।
ये चेस्ट वगैरह पेन तो नहीं होता है?
हाँ हाँ, कुछ नहीं हो।
भोजन पानी आप अच्छे से ले रहे हो?
हाँ हाँ।
तो दोस्तों दादाजी जैसा बता रहे हैं कि कोरोना से बचने के, अच्छा आप अपनी उम्र बताइए सबसे पहले।
उम्र हमारी पचहत्तर के ऊपर है।
लगभग अठहत्तर वर्ष की उम्र है आपकी,
हाँ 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 हाँ।
आप पचहत्तर बता रहे हैं।
हाँ, अठहत्तर के लगभग।
तो दोस्तों अठहत्तर वर्ष की उम्र में मेरे दादाजी कोरोना को हरा रहे हैं। देखिए, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि ये लोगों तक पहुँचे, लोगों को पता चले कि कोरोना के मामले में बिल्कुल लापरवाही न करें।
हाँ।
जैसे ही लक्षण सामने दिखाई देते हैं तुरंत नज़दीकी जो भी अस्पताल है आपका वहाँ संपर्क करें। तुरंत संपर्क करने से आपकी जान क्या है बचने बचने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं।
ऐसा है।
अगर आपने इसमें ढिलाई बरती तो आपकी जान भी जा सकती है। तो आप देखिए, ये देखिए कितने बढ़िया से वो लेटे हुए हैं, स्वस्थ हैं और बहुत अच्छी तरह से रिकवर कर रहे हैं। खाना पीना आप अच्छे से खा रहे हो, हर चीज़ अब तो खा रहे हो, टेस्ट आ रहा है हर चीज़ का।
हाँ, खाना बढ़िया खा रहे हैं। सब खा रहे हैं।
कोरोना में सबसे मेन ये है कि आप खाना पीना खाते रहे, डॉक्टरों ने आपको दवाइयाँ जो दी हैं आप उन दवाइयों को टाइम से लें और डॉक्टर के ऊपर विश्वास करें, वो जो कहता है उसको फॉलो करें।
हाँ
ट्रीटमेंट को आप फॉलो करोगे तो उतनी जल्दी आपको रिकवर होगा। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे कि आपको अगर कोरोना होता है तो उससे बचने के लिए आपको क्या क्या करना है। डॉक्टर इसमें काफ़ी सहयोग दिया है इनके ऊपर। इनका ऑक्सीजन लेवल जो था वो पचासी छियासी चला गया था और उससे कम भी हुआ था, है ना।
हाँ।
अब तो ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं है ना आपको, सांस लेने में बेहतर महसूस कर रहे हो आप।
हाँ हाँ, कोनो परेशानी नहीं है।
तो देखिए दोस्तों इन्होंने कितना जल्दी सर्वाइव किया। दो हफ्ते लग दो या तीन हफ्ते में इन्होंने कोरोना से सर्वाइव कर लिया है। तो मैं आशा करता हूं कि ऐसे इस वीडियो के माध्यम से अन्य लोगों में जागरूकता फैलेगी कोरोना के वायरस में, कोरोना वायरस के बारे में। और जो वैक्सीन के लेकर अफवाह उड़ाई जा रही हैं तो मैं बताना चाहूँगा कि मेरे दादाजी वैक्सीन का एक डोज पहले ले चुके हैं और दूसरा डोज इन्हें चार मई को लगना था, मगर तब इनकी तबीयत ख़राब हो गई। आज उनकी तबीयत ठीक होने वाली है। ठीक होने के एक लग जो गाइडलाइंस है अट्ठाईस दिन के बाद ही दूसरा वैक्सीन का डोज लेना है, तो मैं इन्हें दूसरा डोज भी लूँगा। तो इसका बचने का कुछ कारण, मेरे दादाजी का कोरोना से जो सर्वाइव करने का कुछ कारण वैक्सीन का पहला डोज भी है। तो दोस्तों कोरोना आपको अगर हो जाता है तो घबराएं नहीं, चिंता नहीं करें।
हाँ
डॉक्टर की सलाह में जो मेडिकल ट्रीटमेंट आपको दिया जाता है उसे फॉलो करें और कोरोना को हरा कर फिर से ज़िंदगी अपनी नए तरीके से चालू करें।
हाँ।
Thank you. Video अच्छा लगा हो तो पसंद कीजिएगा और शेयर भी।
बहुत।